अगर किचन साफ़ सुथरा है, ऑर्गेनाइज है, तो उसमें काम करने का भी मन करता है। खाना उतना ही टेस्टी बनता है, क्योंकि अच्छा मन होगा तभी तो खाना भी अच्छा बनेगा ना। तो आज मैं शेयर कर रही हूँ आप लोगों के साथ दो मिनट्स की kitchen cleaning tips, जो कि किचन को हमेशा नीट और क्लीन बनाने में आपकी हेल्प करेगी। ये हैबिट है जिनको हमें अपनाना है। सिर्फ दो मिनट लगेंगे और आपका किचन हमेशा चमकता रहेगा। तो उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, जब भी आपके किचन में कोई भी Container खाली हो तो उसको उसी टाइम पर वॉश करें। वेट ना करें कि इसको आपको अपने मंथली क्लीनिंग में शामिल करना है या फिर आपके हाफ ईयरली क्लीनिंग में। जब भी कोई भी Container खाली होता है तो मैं उसी टाइम पर उसको वॉश कर देती हूँ, जिससे कि मेरा जो मंथली जो क्लीनिंग होता है ना उसका बर्डन कम हो जाता है। उसको वॉश करके सुखा देती हूँ और फिर उसको रिफ़िल कर देती हूँ, तो इससे जो काम का बोझ है वो कम हो जाता है। घर में जब भी फ्रूट्स आते हैं तो ऐसा कुछ ना कुछ तो होता ही है कि जो पहले से बचा हुआ हो। तो जो भी मेरे पहले वाले फ्रूट्स होते हैं उनको मैं अलग से एक बाउल में रख लेती हूँ, जिससे मुझे पता रहता है कि ये मेरे पहले वाले फ्रूट्स हैं, इनको पहले खाना है। और फ्रेश तो और चल जाते हैं एक दो दिन, लेकिन पहले जो पुराने वाले हैं तो उनको खाएँ, जिससे कि आपका जो फूड वेस्टेज है वो कम हो, क्योंकि वो जल्दी ख़राब होने लगेंगे और आपके फ्रेश फ्रूट्स हैं वो एक दिन का वेट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, जब भी किचन में आप काम करें तो कोशिश करें उस काम को उसी टाइम पर निपटा दें। किचन में मैं जब भी कुकिंग करती हूँ तो उसके बाद में जो मेरे खाली बर्तन होते हैं, जो झूठे बर्तन होते हैं, उनको फटाफट से मैं सिंक में रख देती हूँ और काउंटर टॉप को क्लीन कर देती हूँ, क्योंकि काउंटर टॉप जब तक आपका फैला रहेगा तो आपका किचन हमेशा ही फैला हुआ लगेगा। तो खाना खाने के बाद बैठे ना, पाँच मिनट का काम है, फटाफट से काउंटर टॉप को क्लीन कर दे। ज़्यादा क्लीनिंग करने का मन नहीं भी है ना तो एक बार उठ करके थोड़े सी हिम्मत करके बस काउंटर टॉप को क्लीन कर दे। झूठे बर्तनों को सिंक में डाल दें। फ्रिज में रखने वाले जो लेफ़्ट ओवर सामान है उसको अपने अलग Containers जो होते हैं उनमें फिल करके और उनको जो है फ्रिज में लगा दें। और जब भी चीज़ों को आप वापस रखें तो उनको एक बार ज़रूर से उनको क्लीन करके रखें, मतलब कपड़ा उसके नीचे हाथ लगा के ज़रूर रख दें। और जब भी खाना बनाए तो इस तरह का एक टावल है वो हमेशा यूज़ करें। तो आप देख सकते हैं मेरा काउंटर टॉप कितना क्लीन है, क्योंकि जो आटा रोटी बनाते हुए गिरा था वो इस कपड़े के ऊपर ही गिर गया था, जिसको मैंने झाड़ दिया है। तो इससे आपका काउंटर टॉप क्लीन ही रहेगा ऑलमोस्ट, जो गिरेगा वो कपड़े के ऊपर ही गिरेगा। उसके बाद मेरा जो काउंटर टॉप पे जो भी गिरता है ना, जो भी आटा गिरा है या सब्जी डालते हुए थोड़ी बहुत सब्जी गिर गई या कोई भी जो फूड पार्टिकल्स होते हैं जो काउंटर टॉप पे गिरा है या फिर मेरे जो गैस स्टोव है उसके ऊपर गिरा है तो उसको भी पहले मैं जैसे मैंने इकट्ठा कर लिया है काउंटर टॉप का सारा और उसके बाद मेरे गैस स्टोव पे थोड़ा बहुत आटा ज़रूर जाता ही है। और आप देखिएगा मैं जब भी खाना बनाती हूँ तो मेरा जो सूखा आटा था वो बहुत कम होता है, लेकिन फिर भी मैं अपने काउंट जो मेरा गैस स्टोव है ना उसको भी क्लीन करके और उसके नीचे से बराबर से थोड़ा बहुत जो भी होता है वो सारा फूड पार्टिकल्स जितने भी होते हैं वो सब इकट्ठा कर लेती हूँ और उसको एक प्लेट में निकाल लेती हूँ, या फिर अगर थोड़ा सा होता है तो मैं अपने हाथ पे भी उसको उठा लेती हूँ। कहने का मतलब जो भी आपका गिरता है काउंटर टॉप पे या कोई भी चीज़ खाने पीने की गिरी है या गैस स्टोव पे गिरी है, उसको नीचे ना गिराएँ, क्योंकि लोग, बहुत लोगों की हैबिट होती है ना कि काउंटर टॉप को तो क्लीन करते हैं तो जो काउंटर टॉप का जो भी कुछ उस पर गिरा होता है ना उसको नीचे की तरफ साफ़ कर देते हैं, तो वो जा कर के आपके फ्लोर पे चिपक जाता है। तो ऐसा ना करें, उसको वहीं के वहीं उठा लें। और फिर गैस स्टोव को हमेशा क्लीन करें, एक साफ़ कपड़ा ही लगा दे, अगर ज़्यादा गंदा आपको नहीं लग रहा है तो एक साफ़ कपड़ा लेकिन ज़रूर लगाए, जिससे वो हमेशा नीट एंड क्लीन रहेगा। और ये हमेशा मैं अपने वीडियोज़ में आप लोगों को बताती हूँ। और गैस स्टोव के नीचे से भी आ, मैं अच्छे से क्लीन कर देती हूँ। तो ये बहुत सारी चीज़ें छोटी छोटी चीज़ें हैं ये, लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाती हैं जो कि आपके क्लीनिंग में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं। बाकी आपको कोई भी इधर उधर जो भी जहाँ पे भी आपको बर्तन दिखाई दे रहे हैं वहाँ पे वहाँ से उठा ले। जैसे मैंने अभी खाना खाया था बट मैं कुछ और काम करने लगी, सडनली वहाँ से उठी, लेकिन वो वहीं पे छोड़ दिया मैंने, तो उसको भी आप कोशिश करें कि साथ के साथ ही उन चीज़ों को उठा लें वहाँ से। जब भी चाय बनाते हैं तो खाली ना खड़े रहे, वेट ना करें, चाय उबलेगी और आपको चाय मिलेगी, बनेगी, यस वो तो बनती रहेगी। साइड बाय साइड कुछ भी है ना काम कर ले। जैसे मुझे, मैंने ये कपड़े जो मैं अपने किचन में यूज़ करती हूँ, बर्तन धोते हुए या फिर डस्टिंग के जो भी कपड़े होते हैं, इनको मैंने वॉश किया था। तो जब तक मेरी चाय बॉयल होगी, चाय ना निकले तो उसके पास खड़ा तो होना ही पड़ता है अच्छे से उसको बॉयल वगैरह करने के लिए, लेकिन उस टाइम को यूटिलाइज़ करें। जैसे मैंने कपड़े यहाँ पे इकट्ठे कर दिए, उनकी तह लगा दी है। इसी तरह से आप किसी ड्रॉर को क्लीन कर लो या फिर अपने मसाले ख़त्म हो गए तो उनको रिफ़िल कर लो। तो चाय का वेट ना करें, उसके साथ साथ कोई दूसरा काम ज़रूर करते रहें। उसके साथ जब भी कोई भी अप्लाइंसेज आप यूज़ करते हैं ना, तो उसको डीप क्लीन करने का अगर आपके पास टाइम नहीं है तो सिर्फ एक गीला कपड़ा लेकर के और उसको अच्छे से क्लीन कर दो, अंदर बाहर से क्लीन कर दो, क्योंकि बाहर से भी उतना ही इम्पोर्टेंट हो जाता है, क्योंकि हम उसके अंदर जब खाना बनाते हैं तो चिकने हाथ लगते हैं, मतलब चिकनाई वाले जो हाथ हैं वो लगते हैं, या कुछ खाना चिपका हुआ होता है, तो अंदर बाहर से उसको क्लीन करके और वापस से उसको उसकी जगह पर साथ के साथ रख दें। हमारे किचन में आजकल चिमनियाँ तो हर घर में ही आपको मिल जाएंगी, लेकिन एक इग्नोरिंग पार्ट हो जाता है, अप्लायंस हो जाता है, उसका हम अंदर से तो ध्यान रखते हैं कि क्योंकि <laughs> वो सोक करती है सारी चीज़ों को, लेकिन उसके ऊपर वाले पार्ट को क्लीन करना भूल जाते हैं। तो मेरी चिमनी भी ग्लास चिमनी है, तो इसके ऊपर डेली जितना भी डस्ट जमता है ना वो इस पर साफ़ दिखाई देता है। तो मैं एक कपड़ा इसके ऊपर हमेशा लगाती हूँ डेली ही। एक मिनट से भी कम का टाइम लगेगा, लेकिन ये जो आपकी चिमनी है ना वो हमेशा साफ़ सुथरी लगेगी, उस पर कोई भी धूल मिट्टी नहीं जमी रहेगी। मोस्ट इम्पोर्टेंट काम बर्तन। यस, जब सिंक भर जाता है तो बड़ी हेडेक होती है, साफ़ करना है एक सिरदर्द बन जाता है। इसलिए बेटर है कि जब भी दो बर्तन इकट्ठे हो उनको साफ़ कर दें। शायद ये सुनने में इतना अच्छा नहीं लगेगा कि दो दो बर्तनों को कितनी बार क्लीन करेंगे, लेकिन जब इसको आप एक हैबिट बना लेंगे ना तो देखेंगे कि आपका किचन क्लीनिंग का कितना सारा काम है वो फिनिश हो गया है। इसी तरह से जब भी किचन को क्लीन करते हैं तो <laughs> बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट, यस, आपके जो टैप है, टैप क्लीनिंग, टैप क्लीनिंग और आपका वॉश बेसिन क्लीनिंग, साथ में यहाँ के आसपास के टाइल्स। तो कुछ एक टिप्स तो आपको मेरी ऐसी मिल जाएंगी ना जो मेरी हर एक <laughs> क्लीनिंग वीडियो में होंगी, क्योंकि है ही इतनी इंपॉर्टेंट कि मैं इनको छोड़ नहीं सकती, क्योंकि हो सकता है आपने मेरी पिछली वीडियो ना देखी हो तो ये वीडियो देख ली हो। <laughs> तो इसके लिए कुछ एक टिप्स तो है जो मैं आपके साथ हमेशा ही शेयर करती हूँ। तो जब भी बर्तन क्लीन करें तो आपके टैप को, वॉश बेसिन को और आसपास की टाइल्स को हमेशा क्लीन करें। इससे हमेशा जो आपका किचन है ना वो साफ़ सुथरा और चमकदार लगेगा। अगर नहीं करते हैं अभी तक तो प्लीज़ इसको ज़रूर अपना के देखिएगा। Hardly two to three minutes आपको लगेंगी, लेकिन आपका किचन हमेशा नीट और क्लीन लगेगा। और दूसरों का ध्यान जब साफ़ सुथरी चीज़ें होती है ना तो ऑटोमेटिकली उस पर जाता है और फिर आपको जो आ, क्या बोलते हैं उसको प्रशंसा मिलेगी <laughs> वो तो अलग ही है। तो इस चीज़ को ज़रूर से अपनी हैबिट बना लें। इसके साथ साथ जो हमारा विम लिक्विड डिस्पेंसर जो होता है उसको भी क्लीन करें। और ये मैं भी ऑलमोस्ट मतलब भूल जाती थी, लेकिन मेरे को ना फिर गंदा लगता था, मैं इसको धोती थी, तो फिर मैंने इसको अपनी हैबिट में लेके आई मैं इसको। तो मैं दिन में इसको एक ही बार करते हैं, हर बार आपको करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन दिन में जब आप रात को कर लीजिए या सुबह के जब आप बर्तन करते हैं ना तो इसको ज़रूर क्लीन करके रखें। साथ ही जो आपके स्क्रबर्स या स्पंज जो होते हैं ना उनका भी अच्छे से उनको क्लीन करें। जो भी उसके अंदर साबुन वगैरह होता है ना, साबुन वगैरह होता है, उनको निकाल करके और उसको इस तरह की किसी भी एक जो भी आपका जिसके अंदर आप इसको रखते हैं ना वो कुछ ऐसा होना चाहिए कि इसका सारा पानी जो है वो निकल जाए और एयर सर्कुलेशन होता रहे। तो यहाँ पर ना नीचे से इसका पानी निकल जाएगा और ये मेरे सूख जाएंगे। अगर ये सूखे रहेंगे ना तो इनमें कभी भी स्मेल नहीं होंगे, और अगर इनका साबुन निकला होगा तो। साथ ही जिन कपड़ों को आप यूज़ करते हैं बर्तन धोते हुए तो उन वे गीले कपड़े हो जाते हैं, और गीले कपड़ों को कभी भी अंदर ना रखें, उनको हमेशा साथ के साथ बाहर सुखा दें। और जब भी आपको लगता है कि आपका फ्रिज गंदा है तो उसको ज़रूर क्लीन करें। और मैं इसको ऑलमोस्ट हर दूसरे तीसरे दिन साफ़ कर लेती हूँ, क्योंकि फ्रिज में एक तो खाने पीने की चीज़ें तो वैसे ही रखी रहती हैं, तो मुझे कभी भी किसी भी चीज़ में जैसे स्मेल वगैरह जो होती है ना उसकी दिक्कत नहीं होती, क्योंकि फ्रिज को हर दूसरे तीसरे दिन मैं आ, या तो अपना होममेड जो क्लीनर है ज़्यादा मुझे लगता है तो हफ्ते में एक बार उससे क्लीन कर लेती हूँ, नहीं तो सिर्फ एक सूखा या गीला कपड़ा लेके उससे सामने सामने से क्लीन कर देती हूँ। तो इससे जो फ्रिज क्लीनिंग का प्रोसेस जो पंद्रह दिन में होता है ना वो महीने में आपका चला जाता है।
और नेक्स्ट जब भी आप जैसे जो हम बनाते हैं, लस्सी बनाते हैं या कोई शेक वगैरह बनाते हैं तो जो जार होते हैं ना तो उनमें एक बड़ी अजीब सी ना स्मेल हो जाती है अगर वो अच्छे से ना धुले हुए हो। और सिंपल उनको धोना तो बहुत मुश्किल होता है तो इसलिए क्या करें, जब भी आप बनाएँ ना, डेली नहीं, हर दूसरे तीसरे दिन ऐसे करके, क्योंकि मेरे घर में डेली जो है ना बनाना शेक बनता ही है। तो मैं हर दूसरे तीसरे दिन क्या करती हूँ, जब भी बनाना शेक बना उसको एक बार धो लिया अच्छे से, फिर उसके अंदर पानी डाल के थोड़ा सा विम लिक्विड डाल के और एक बार उसको मिक्सी में चला देती हूँ। तो इससे जो ग्राइंडर जो होता है ना, जहाँ पे ये ब्लेड लगे होते हैं, वो एरिया बहुत अच्छे से क्लीन हो जाता है। अदरवाइज़ उसको क्लीन करना काफ़ी डिफ़िकल्ट हो जाता है। और बस फिर उसको आ, सिंपल पानी से वॉश करके और सुखा देती हूँ और इसको कभी भी बंद करके ना रखें, ढक्कन को हमेशा उल्टा करके रखें। तो फ्रेंड्स ये थी मेरी आज की कुछ क्लीनिंग kitchen cleaning tips जो कि डेली मैं यूज़ करती हूँ। तो उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी होगी और अगर हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। आप लोगों के कमेंट से बहुत मोटिवेशन मिलता है, तो आप लोगों के कमेंट्स का वेट रहेगा। आपसे नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी, तब तक के लिए बाय बाय।